नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी गुलाब के पौधे में अगर आपकी नई ब्रांचेज, नई शूट या फिर नए फ्लावर कलियां नहीं बन रहे हैं, पौधे की ग्रोथ रुक सी गई है या फिर कोई भी मौसम हो अगर उसमें आप कोई ऐसा fertilizer देना चाहते हैं तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आप पौधे की क्या केयर कर सकते हैं और कौन सा fertilizer दे सकते हैं। ये सभी पौधे में आप डाल सकते हैं जो मैं बताऊंगी, चाहे डहलिया हो, गुलदावरी हो या फिर आपका जीनी का प्लांट हो, जो भी हो आप उसमें डाल सकते हैं। तो मेरी वीडियो में बने रहिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो पहले से सब्सक्राइब है, तो thank you उनके लिए। और मैं अच्छी से अच्छी जानकारी आपके लिए वीडियो में देती रहूँगी। आज मैं आपको बताऊंगी जो भी नर्सरी से अभी इस टाइम पे भी अगर नए गुलाब लेके आए हैं और उनके पौधे की ग्रोथ नई नहीं हो रही है, नई नई शूट्स नहीं निकल रही है, प्लांट थोड़ा डॉर्मेंसी में जा रहा है, तो देखिए आप अपनी मिट्टी में जो अभी भी ऐड कर सकते हैं राइस हस्क को या फिर मूंगफली के छिलके अगर आपके यहाँ पे आपने इकट्ठे किए हुए हैं, क्योंकि काफ़ी सारी वीडियो में आपने देखा होगा यूज़ कर रहे हैं, अगर नहीं भी तो आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने इनका यूज़ करना आपको बताया है। तो मिट्टी में इसको मिलाने से मिट्टी थोड़ी सी सॉफ्ट बन जाती है और जो मिट्टी की जो ऊपर की सतर है उस पे जो है आपको ये इस टाइम पे सर्दी का अटैक नहीं होगा। और जो मिट गुलाब के पौधे की जो है आप गुड़ाई करते रहेंगे 10-15 दिन में तो मिट्टी ऑक्सीजन अच्छा मिलेगा मिट्टी को, जड़ों को, और मिट्टी जो है आपको पता चल जाता है उससे कि क्या मिट्टी ड्राई हो रही है या फिर उसमें पानी जमा हुआ है। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, आपकी जो ट्रू ब्रांचेस है यानी कि जो ये ग्राफ्टेड प्लांट होते हैं इनके जस्ट ऊपर से जो आपकी ब्रांचेस निकलती है वो सारी हेल्दी होती है और फ्लावर देने वाली होती है। लेकिन जो इनके शूट्स के नीचे से जितनी भी नई पत्तियां या अच्छी ग्रोथ निकल रही होती है, इस बात का आपको ख़ास ध्यान रखना है। ये आपके प्लांट की नई ग्रोथ को नहीं उभरने देता है और इसमें ना तो फूल आएंगे आपके, लेकिन इसकी जो पत्तियां और स्टैम्प है वो आपको ऐसा लगेगा कितनी हेल्दी हो रही है। लेकिन ये होता है, इसको सकस बोलते हैं। इन ब्रांचेस को आपको निकालना ही होगा, इनको हटाने से ही आपका प्लांट अच्छे से फ्लावरिंग कर पाएगा। पानी देते टाइम आपको ध्यान रखना है, इस तरीके से आपकी मिट्टी को चेक करना है। अगर आपकी मिट्टी अच्छी सॉफ्ट है एकदम से और वो ड्राई ड्राई है तो आप उसमें पानी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। और अगर आपको लगता है पौधे में नमी है तो आप पानी को अवॉइड कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए, यानी कि एक दो दिन के लिए। आप इस टाइम पे जो है आपको अक्सर मिल जाएगा, या जैसे आपके यहाँ पे जो लोहड़ी वगैरह बनी होगी उस टाइम पे जो फायर जलाई जाती है लकड़ी की, उससे जो आपको राख मिलती है एक, या फिर कोयले मिलते हैं, उनको आप थोड़ा सा पीस सकते हैं और इस तरीके से पत्तों पे इसका छिड़काव कर देंगे तो आपके फूल पत्ते सभी गुलाब के अलावा जितने भी हैं आप डाल देंगे तो उन पे किसी प्रकार के ये इंसेक्ट का जो अटैक नहीं होता है, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में कैल्शियम, पोटाशियम और आपके पौधे के लिए बहुत अच्छा होता है फ्लावरिंग लाने के लिए। ये आ, मेरे जितने भी पौधे हैं मैंने सभी पे इस पे इस्तेमाल किया है और बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है। तो इसको आप फेंकने की बजाय स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये आगे चल के भी आपको काम आएगा, तब हम वीडियो डालेंगे तो आपको पता चल जाएगा किस समय पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नई नई शूट और ब्रांचेस के लिए साथ में आपको क्या करना होगा, मैं कौन सा एक ऐसा fertilizer बताऊंगी आपको जो गुलाब के लिए बहुत अच्छा होने वाला है। इसको आपको जो है ना धूप की ज़्यादा इस टाइम पे धूप आना थोड़ा कम हो जाती है, लेकिन आप पौधे को जो है फिर भी ओपन एरिया में ही रखना। ओपन एरिया में रखने से उसमें कंटिन्यूसली नई ब्रांचेस फ्लावरिंग आती रहेगी। अगर आप शेड में रख देंगे सर्दी से बचाने के चक्कर में तो उसको क्या है, धूप तो रोशनी भी कम हो जाएगी उसकी, और जो धूप अगर तब निकलेगी तो अगर आप अपने पौधे को धूप में नहीं रखेंगे तो आपको आपके पौधे को प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए आप ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे उसको धूप अच्छे से मिल पाए। अगर आपके सर्दी के टाइम में या फरवरी तक आपके पौधे स्ट्रेस में रहते हो, नई ग्रोथ होनी बंद हो जाती हो, तो उसके लिए मैं आपको एक बहुत अच्छा fertilizer बताऊंगी। देखिए ये है, आ, मैंने दो ढक्कन के करीब डालूंगी मैं दो लीटर में। ये है मेरा बायोजाइम, ये मैंने बनाया था तीन चार महीने पहले। इसको बनाने की अगर आपको विधि जाननी है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से मैंने इसको बनाया है। दूसरा, मैं इसके साथ इस पानी में ऐड करूंगी ये वाला fertilizer. ये आप हर एक पौधे में भी डाल सकते हैं, या फिर जो नए अभी भी आप न्यू पौधे डहलिया, गुलदावरी के या कोई भी आप जीनी वगैरह के, गजानिया के लेके आए हैं, पेंजी, पिटूनिया, सब में ये वाला fertilizer ऐड कर सकते हैं। इसको मैंने बनाया है ऑर्गेनिक तरीके से। तो देखिए ये है एक छोटा सा टुकड़ा सरसों खली का, ये बहुत ही अच्छा होता है। ये मस्टर्ड केक भी बोलते हैं इसको। ऑनलाइन आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा, किसी भी वेबसाइट से जाके आप परचेज़ कर सकते हैं। और ये आधी चम्मच के करीब मैंने इसमें हल्दी डाल दी है। इन दोनों के मिक्सचर को हम मिक्स करके कुछ घंटों के लिए रख देंगे। कुछ घंटे में ये देखिए इस तरीके से अच्छा सा हो जाएगा। इसको मिक्स करके ये हाफ लीटर से थोड़ा कम मैंने बनाया है, लेकिन ये इनफ है, आप ज़्यादा भी बना सकते हैं अगर आपके ज़्यादा पौधे हैं तो। तो इस तरीके से ये कम से कम दो लीटर की बाल्टी में मैं इसको मिक्स करके रख दूंगी। और बाकी अगर ये रह जाता है तो आप दोबारा से इसका यूज़ कर सकते हैं, पानी मिला के रख दीजिए।
तो इस तरीके से इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब आप इसको अपने जिस जिस भी पौधे में देना चाहते हैं सभी में डाल सकते हैं। गुलाब हो, गुड़हल हो और या फिर जितने भी fertilizer आप देना चाहते हैं अपने सर्दियों वाले पौधों को, फ्लावरिंग वाले को, डहलिया वगैरह को, सब में आप एक एक गिलास के करीब इसको डाल दीजिए। ध्यान रखिए इसको डालने से पहले जो जिस भी पौधे में डाल रही है थोड़ी पहले गुड़ाई करके उसकी मिट्टी को लूज़ कर लेना, क्योंकि ये जो डलने के बाद है ना मिट्टी की जो स्तर है वो ऊपर से टाइट होने लगती है, ये जम सा जाता है, इस वजह से इसको गुड़ाई करना पड़ता है। और डालने के बाद भी आप तीन चार दिन के बाद फिर से हल्की हल्की एक एक इंची की गुड़ाई दोबारा से कर सकते हैं। उससे ये आपके पौधे पे बहुत अच्छा रिजल्ट देगा और इससे बेस्ट fertilizer आपको नहीं मिलेगा कोई ऑर्गेनिक में, तो इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए।